दितियेस अगर तितियेस में जा तितियेस भाव में जाए पराक्रम भाव में जाए जहां से पराक्रम को देखा जाता है तो उसका क्या फलादेश हो सकता है भाव खल दिपी का ब्रुहत परासर से सुत्र धनेश्वरेवीक्रमगे थवांबुगे पराक्रमीश्यान्मतिमान गुनाग्रणीनिही सदसत्रुष्वर्सीस्त्री दिवेश बेदजा बेदजा कह परांगना रत्य विसार पेश्रक जब दितिये स्कृतिय में जाए तो ऐसा जातक अपने भाई के मात्यम से भाई से भाई के त्वारा या भाईयों से मिलके सुख दुख में चलते हैं जीते हैं जिवन जापन करते हैं और वहीं से धन उपारजन भी करते हैं क्योंकि पराक्रम में जाके धनाधी प्रहा तो पराक्रम से ही धन उपन्म करते हैं ऐसे व्यक्ति ब्यवसाई जसस्वी चंचल मना और अगर पाप ग्रह हो तो चोरी बृत्ति और कुछ गलत उपाय में भी पैसा कमाते हैं किन्तु ये लोग धन धान्या से परिपोन रहते हैं ऐसे जो जातक 28, 48, 48, 60 बर्स बैसमें उमर में इनको स्पेसल अपरचिनिटी मिलता है आमिर होने के लिए और अगर दुदियस पाप ग्रह है या पाप ग्रह युक्त है या पाप ग्रह द्कुष्ट में है तो इनका उद्योग हानी होना ये भिन्न समय में इनका सभी धनों का बिनास होना तनिक धन कमाए तो धनगर भी होना और कभी-कभी ये भी देखा जाता है अगर ये धनेस मंगल हो तो जातक चोर भी होता है और सुर्यो हो रभी हो तो बंदु विरोधी होते हैं और सनी होने से बंदु हीन होते हैं अगर दितियेस तृतिये में जाए तो दितियेस अगर सनी हो तो दितियेस अगर रभी हो तो दितियेस अगर मंगल हो तो ये शुत्र यहाँ पर बताया जाता है तो अगर आप लोग जोतिस सीखना चाहते हैं या हमारे पास आगे प्रसिख्र लेना चाहते हैं रहे के सीखना चाहते हैं साधना करना चाहते हैं कि पिट्र दोस ऀसंतिय निबारन से लेकि कालँए दोस निवारन से लेकि पित्र दोस आधि निवारण का करमकांड सिखना चाहते हैं साधना त्य लटके करना चाहते हैं ग्रह प्रतिष्टा ग्रह प्रवेस इत्यादी भूमी पूजनादी सिखना चाहते हैं जोतिस सास्त्र सिखना चाहते हैं साधना करना चाहते हैं आपका कुंडली दिखाना चाहते हैं या फिर किसी ऐसे अमिमान से बंद में पड़े हैं या किसी ऐसे प्रस्ण का उत्र सेंड का भय है अगर रो गुरी कुरुण में फसे हुए हैं निकलना चाहते हैं यह सारे समस्या के लिए आप हमें संपर्ग कर सकते हैं हमारा मुबाइल नंबर 9437580589 या फिर 99993727418 आप SMS कर सकते हैं वाट्सेप कर सकते हैं कॉल नहीं आपका वीडियो कैसा लगा आप जरूर लाइक डिसलाइक या कॉमेंट कर सकते हैं हमारा वीडियो को सेयर करिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए नमस्कार